Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग human anatomy and physiology का चैप्टर नंबर फाइव का लेक्चर नंबर फोर, जहां पे आज हम समझेंगे ब्लड क्लॉटिंग का mechanism. वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है ना। ब्लड क्लॉटिंग समझते ही हो, जो हमारे कट लग जाता है, थोड़ी देर बाद खून आना बंद हो जाता है, फिर वहां गाढ़ा गाढ़ा हो जाता है, फिर थोड़े एक दो एक दिन के अंदर काला काला पड़ जाता है, वो क्लॉट कहा जाता है उसको। क्या कहा जाता है? क्लॉट कहा जाता है, ठीक है। ये तो पता ही है कि ब्लड जो हमारे बॉडी के अंदर घूम रहा है वो क्यों नहीं जमता है, क्योंकि हमारी बॉडी में क्या है, एक हेपारिन नाम का केमिकल पाया जाता है, पढ़ चुके हम लोग लास्ट लेक्चर में, जो एंटीकोगुलेंट का काम करता है। अब बाहर आने के बाद वो केमिकल नहीं रहता है, तो आखिरकार क्लॉटिंग कैसे होती है, क्यों ब्लड का जो ब्लड होता है जम जाता है, आओ यहां पे समझने की कोशिश करते हैं। तो देखो कुछ बातें, एक तो पूरा फ्लो चार्ट है, अगर हम इसको रिटर्न पॉइंट ऑफ व्यू से समझें, एक तो ये भी लिख सकते हो, ठीक है, एक तरीका लिखने का ये है, दो तरीके बता रहा हूं लिखने के, ठीक है, थियोरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। एक ये तरीका ये भी है, और एक जो बाद में तरीका बताऊंगा वो बेस्ट तरीका है, ठीक है, समझते हैं इसको। तो देखो यहां पर क्या हो रहा है, सबसे पहले क्या होगा, damage to blood vessels. Blood vessels जो हमारी नसें हैं खून की, ये नस कहां चला गया, ओके, ये नस है हमारी, ठीक है ना। इसको क्या हुआ, ये यहां पर हल्का सा ऐसे था, तो ये यहां पर क्या हो गई, डैमेज हो गई। अब यहां से क्या है, आ, क्या कहते हैं, ये ब्लड जो है निकलना स्टार्ट हो जाएगा। तो जैसे ही ब्लड वेसल में डैमेज होगा, जैसे ही ब्लड वेसल में डैमेज होगा, ठीक है ना, तो डैमेज होने के साथ ही क्या होगा, कुछ चीजें होना शुरू हो जाएंगी। सबसे पहले क्या होगा, वस्क्यूलर स्पैस्म। स्पैस्म होता है जैसे जो मान लो ये एक ब्लड वेसल था और ये ऐसे फट गई है, तो ये स्पैस्म कॉन्ट्रैक्ट करके, कॉन्ट्रैक्ट करके ये क्या करेंगी, पास आने की कोशिश करेंगी। तो क्या कह रहा है, immediate constriction of blood vessel. Blood vessel तुरंत कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाएंगी, ताकि जैसे पतली हो जाएंगी, पतली होने से क्या होगा, मान लो इतना इतना मोटी ब्लड वेसल है तो इसके अंदर से खून बहुत ज्यादा बह रहा है, पतली हो जाएंगी तो यहां पे खून बहना थोड़ा सा क्या हो जाएगा, एरिया कम हो जाएगा, तो खून का बहाव कम हो जाएगा। वेसल वॉल प्रेस टुगेदर, जो दीवार होती है वेसल की वो आपस में प्रेस होती है, कंप्रेस होती है, ठीक है, बिकम स्टिकी, स्टिकी हो जाती है ना। मैंने तो इस तरह कट दिखा दिया, एक्चुअल में कट देखोगे तो कैसा कट होगा, जैसे मान लो ये ब्लड वेसल है, कट लग गया, ये ऐसा कट हो गया, तो यहां पर क्या है, ये प्रेस टुगेदर, ये आपस में कॉन्ट्रैक्ट होने की कोशिश करेंगी और ये कैसी हो जाती है, स्टिकी हो जाएगी, यहां पे चिपचिपा पदार्थ सा आ जाएगा, और एडहेरेंट टू ईच अदर, और एक दूसरे में चिपकने की कोशिश करती है, जिससे कि minimise blood loss, blood loss क्या हो जाए, कम हो जाए। देखो बेटा ये एक तरीका है लिखने का कि क्या हो रहा है, शुरुआत कहां से हुई है, ठीक है।
आगे आते हैं। अब इतनी प्रोसेस होने के बाद हमारा प्लेटलेट आता है। कौन आता है? प्लेटलेट, ठीक है ना। प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन। अब प्लेटलेट का प्लग बनेगा। प्लग कैसे बनता है, मैंने जैसे बताया अभी, नीचे एक डायग्राम भी है, मैं दिखाऊंगा अभी, कि मान लो ये ब्लड वेसल था, ठीक है ना। अब क्या होगा, जो प्लेटलेट्स हैं वो आ करके जो यहां पर होंगी वो आ करके यहां पर जमना स्टार्ट हो जाएंगी। इस तरीके से उसका ना प्लग बन जाएगा, ब्लड अब बाहर की तरफ नहीं जा पाएगा। इसका डायग्राम थोड़ा सा समझने की कोशिश करें हम लोग, प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन को अच्छे से समझते हैं। देखो क्या हुआ, ये रहा, ये देखो यहां से रप्चर हुआ। अच्छा यहां पर एक और चीज बता दूं मैं, सबसे अंदर की जो लेयर होती है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंडोथेलियम कहते हैं। क्या कहते हैं? एंडोथेलियम। और ये किसकी बनी होती है? कोलेजन फाइबर की बनी होती है। किसकी बनी होती है? कोलेजन फाइबर की। ये मैं यहां क्यों बता रहा हूं, इसका भी इस्तेमाल होगा अभी। देखो रप्चर हुआ, ठीक है, ब्रोकन वेसल, ये आरबीसी बाहर आना स्टार्ट हो रही है, प्लाज्मा है, <clears throat> ठीक है। अब क्या होता है, एक्टिवेटेड प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स क्या कर जाती हैं, एक्टिवेट हो जाती हैं। और ये देखो इस तरीके से इन्होंने यहां पर क्या बना लिया, ये प्लग सा बना लिया। ये क्या बना लिया इन लोगों ने, यहां पर प्लग बना लिया और इसको बंद कर लिया। अभी कहानी यहां तक है। प्लेटलेट जब ऐसे बंद जाती है उसके बाद फिर फाइनली फाइब्रिन नाम का फाइबर आता है और पूरा जाल सा बना देता है और ये परमानेंट क्लॉट बनता है, परमानेंट क्लॉट बनता है। तो यहां पे कुछ बातें आएंगी आगे जाकर के, अभी हम समझेंगे उसे और डिटेल में। तो यहां पर एक बात समझ में आ गई होगी, formation of platelet plug, plug लग गया, जैसे कि नहीं कहीं पे कोई क-, कट लगाओ, हम ऐसे रुई लगा के ठांस दें उसे तो वो प्लग बन जाता है, ठीक है। अब क्या हो रहा है, इन, देखो क्या लिखा हुआ है, damage blood vessel, injury to vessel lining, lining मतलब जो परत है, triggers the release of clotting factor. अब ये क्लॉटिंग फैक्टर की बात हम बाद में करेंगे। क्लॉटिंग फैक्टर्स यहां लिखा हुआ है, क्लॉटिंग फैक्टर बनना, क्लॉटिंग फैक्टर अपना काम करना शुरू कर देते हैं। Vasoconstriction limits the blood flow, blood vessels जो है देखो ये ऐसी थी, ये देखो ऐसी हो गई है, कॉन्स्ट्रिक्ट कर गई है। मैंने कहा कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती है, ये नॉर्मल थी, ये अब ऐसी हो गई, जिससे कि यहां पे ज्यादा ब्लड ना आए। Constrict limit the blood flow and platelet form a sticky plug, platelet एक चिपचिपा प्लग बना लेती है यहां पर। डेवलपमेंट ऑफ क्लॉट, अब जाके क्लॉट बनेगा। प्लेटलेट ने प्लग बनाया, क्लॉट नहीं बनाया। Fibrin strands adhere to the plug, fibrin strand पूरा ऐसे लपेट जाता है, एडहेयर हो जाता है, फॉर्म एन इनसॉल्युबल क्लॉट। अब ये पानी से भी घुलेगा नहीं, है ना, तो देखते हो पपड़ी होती है, नहाते रहो, घुलती नहीं है पानी से, ठीक है ना, इनसॉल्युबल क्लॉट होता है। अब आते हैं वापस जो हम लोग पढ़ रहे थे, ठीक है। तो सेकंड कहानी आ गई थी प्लेटलेट प्लग फॉर्मेशन।
ठीक है, तो platelets attach to exposed collagen. Platelets जो होते हैं एक्सपोज्ड कोलेगन, एक्सपोज्ड मतलब जो टूट फूट गए हैं, है ना, ये अंदर की लाइनिंग है ना, कोलेगन फाइबर होते हैं, टूट गए हैं, ये जो एक्सपोज यहाँ दिखाई पड़ रहा होगा, यहां पर आकर के कोलेगन क्या वो प्लेटलेट्स जो होते हैं वो आकर के क्या करते हैं, <coughs> चिपक जाते हैं आकर के। अब क्या होता है, अब यहां से तुम्हारे बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन बनेंगे बहुत अच्छे अच्छे, ठीक है। पहली चीज कोलेगन का कॉन्सेप्ट समझ में आया, कोलेगन बहुत जरूरी है, बिना कोलेगन के काम नहीं करेंगे ये। अब aggregation of platelets causes release of chemical mediator. जैसे ही ये प्लेटलेट्स एग्रीगेट होंगे, झुंड बना के इकट्ठे होना शुरू हो जाएंगे, तो एक केमिकल रिलीज होता है जिसे मीडिएटर कहते हैं, ADP, adenosine diphosphate and thrombo, thromboxane A two, याद रखेंगे thromboxane A two. ADP attract more platelets. अब एडीपी क्या होता है, वो और ज्यादा प्लेटलेट्स को अट्रैक्ट करता है क्योंकि वहां पे हमें प्लग बनाना है। और जो थ्रोम्बोक्सेन ए टू होता है ये पावरफुल वैसोकॉन्स्ट्रक्टर होता है। तो दोनों चीज ध्यान रखेंगे, एडीपी, ये दोनों जो मीडिएटर वहां से रिलीज हुए हैं, इनके इकट्ठा होने की वजह से दो केमिकल रिलीज हुए हैं, एडीपी और थ्रोम्बोक्सेन ए टू। एडीपी जो है वो और ज्यादा प्लेटलेट्स को अट्रैक्ट करता है कि आओ भाई आओ, हमें यहां पर कट लग गया है, इसे भरकर जोड़ना है। और थ्रोम्बोक्सेन होता है कॉन्स्ट्रिक्टर, वो और ज्यादा ब्लड वेसल को पिचकाता है उस हिस्से में, जिससे कि ब्लड कम से कम निकले। प्रमोट्स एग्रीगेशन, है ना, प्रमोट करता है कि और ज्यादा प्लेटलेट आपस में चिपक जाए, एंड मोर एडीपी, और जिससे कि और ज्यादा एडीपी निकले, leads to formation of platelet plug. इस तरीके से फाइनली पूरा का पूरा प्लेटलेट प्लग बन जाता है। कहानी एक यहां तक खत्म होती है। अब तीसरा स्टेप नहीं कहेंगे, तीसरे पॉइंट कहेंगे। एक्चुअली क्या है, ये और ये कहीं ना कहीं जो तीसरा ब्लड कोगुलेशन जो क्लॉटिंग कास्केड है, ये, ये कहीं ना कहीं एक साथ शुरू हो जाते हैं, है ना। मैंने अलग अलग बता दिया, ऐसा नहीं कि पहले ये होगा फिर ये होगा फिर ये होगा, तीनों स्टेप एक साथ स्टार्ट होते हैं ये, ठीक है ना, ध्यान रखेंगे इस चीज का। तो ब्लड कोगुलेशन या क्लॉट फॉर्मेशन, अभी तक प्लग बना है, ध्यान रखना, अभी तक हम किसकी बात कर रहे हैं, प्लग की। किसकी बात कर रहे हैं, प्लग की। अब बनेगा क्लॉट, ठीक है। Transformation of blood from liquid to solid, जो ब्लड है जो बाहर निकल आया था उस वहां पे जिस कटे हुए हिस्से पर, वहां पे क्या होगा, लिक्विड से सॉलिड में बदलना स्टार्ट हो जाएगा। क्लॉट रीइंफोर्सेस द प्लग। अब जो क्लॉट था वो रीइंफोर्स, रीइंफोर्स मतलब और ज्यादा ताकतवर बना देता है प्लग को। कैसे बना देता है ताकतवर, तो हम जानते हैं कि ये देखो, ये जो क्लॉट है इसने आकर के इस प्लग के ऊपर पूरा जाल बना लिया है, तो अभी और स्ट्रांग हो गया, that is called reinforce. Multiple cascade step in clot formation. अब मल्टीपल जो कास्केड है ना, ये कास्केड क्या होता है, जो मल्टीपल कास्केड है इसको अभी हम पढ़ेंगे, मल्टीपल कास्केड स्टेप। अब ये कास्केड स्टेप का क्या मतलब है, कास्केड स्टेप का मतलब ये होता है कि यहां पर एक बार एक स्टेप स्टार्ट होता है, वो अगले को स्टार्ट करेगा, वो अगले को स्टार्ट करेगा, अगला अगले को स्टार्ट करेगा, अगला अगले को स्टार्ट करेगा। एक बार जो स्टेप स्टार्ट हुआ है वो अल्टीमेट आखिरी तक ना कई से दस बारह स्टेप होते हैं, करते चले जाते हैं। That is called cascade effect. Last में क्या होगा, फाइब्रिनोजेन जो प्लाज्मा प्रोटीन होता है, फाइब्रिन, ठीक है ना, फाइब्रिनोजेन किसमें बदल जाता है, फाइब्रिन में, थ्रोम्बिन की हेल्प से, ठीक है। ये अभी हम देखेंगे इसको किस तरह से हो रहा है। और यही फाइब्रिन हमारा क्या हो रहा है, फाइब्रिनोजेन किसमें बदल गया है, फाइब्रिन बदल गया है, किसकी हेल्प से, थ्रोम्बिन की हेल्प से। और फाइनली क्या हो गया है, ब्लड क्लॉट हो गया। बात समझ में आ रही है। अब यहां पर एक क्वेश्चन बड़ा अच्छा अराइज होता है, ब्लीडिंग टाइम, बच्चा बड़ा कंफ्यूज भी रहता है, फिर बता रहा हूं मैं, टीचर तुमसे तुम्हारा वाइवा में पूछ सकता है, ध्यान से देख लो। ब्लीडिंग टाइम और क्लॉटिंग टाइम से क्या मतलब है, ब्लीडिंग टाइम और क्लॉटिंग टाइम, ठीक है। देखने में लग रहा है बात तो एक ही है। तो देखो ब्लीडिंग टाइम का मतलब क्या होता है, ब्लीडिंग टाइम से मतलब क्या है, अब थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं, यहीं से समझ में आ जाएगा। मैं अपना कलर भी चेंज कर लेता हूं, हरा कर लेता हूं इसको, ठीक है। समझो जैसी कट लगा और कट लगने के बाद प्लग बन गया, दिस इज व्हाट प्लग. जैसी प्लग बन गया खून निकलना बंद हो गया। तो कितनी देर में प्लग बना, यहां से लेके ये वाला स्टेप, इसी को हम कहते हैं क्या, ब्लीडिंग टाइम। तो ब्लीडिंग टाइम में कौन रोल प्ले करेगा, प्लेटलेट। कौन रोल प्ले कर रहे हैं, प्लेटलेट्स की वजह से ब्लीडिंग टाइम डिसाइड होती है। अब प्लग के बाद फाइब्रिन आता है, अगले स्टेप में यहां से लेके यहां पर ये क्या स्टेप है, ये है क्लॉटिंग टाइम, क्योंकि क्लॉट तो प्लग के ऊपर ही बनेगा। तो क्लॉटिंग टाइम में कौन रिस्पॉन्सिबल है अपने पास, दिस फाइब्रिन. यहां पर कौन यहां पर कौन है ये हमारे पास, फाइब्रिन आ रहा है। तो क्लॉटिंग टाइम को कौन डिसाइड कर रहा है हमारे पास, फाइब्रिन डिसाइड कर रहा है। तो ध्यान रखना ब्लीडिंग टाइम और क्लॉटिंग टाइम में अगर मैं तुमसे जनरली पूछ लूं कि बताओ किसका टाइम ज्यादा होने वाला है, तो ऑब्वियस ही बात है ब्लीडिंग टाइम कम होगा, क्लॉटिंग टाइम ज्यादा होगा ना, ब्लीडिंग पहले रुक जाएगी, क्लॉटिंग थोड़ा बाद में होगी। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो क्लॉटिंग टाइम बड़ा होता है ब्लीडिंग टाइम से। तो बच्चा कई बार कहता है सर बात तो एक ही है, क्लॉट हो गया, ब्लीडिंग रुक गई। तो ब्लीडिंग टाइम का मतलब कितनी देर के लिए ब्लीड किया। जैसे ही प्लग बन गया, वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे ही प्लग बना ब्लीडिंग रुक जाती है, ठीक है ना। उसके बाद फिर क्या होगा, क्लॉट बनता है धीरे धीरे हमारा, और इसके बाद भी कई बार हल्का हल्का सा है ना सीरम सा निकला रहता है, पीला पीला सा निकला हुआ दिखाई पड़ता है, दैट इज कॉल्ड सीरम. उसके अंदर ना क्लॉटिंग फैक्टर्स नहीं होते। अभी हम इस क्लॉटिंग फैक्टर के बारे में डिटेल में समझेंगे। यहां तक कहानी समझ में आई, bleeding time, clotting time clear है? ओके, आगे आते हैं। अब देखो ये सब बातें तो हो गई लिखने के लिए। अब मान लो डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया है, ठीक है, तो दो नंबर में आया है तो इस तरह से इतना लिख सकते हो, या दो नंबर में आया है क्वेश्चन और तुम लोग चाहते हो कि नहीं हम ऐसे नहीं लिखेंगे, तो दो नंबर के क्वेश्चन के लिए ऐसा भी लिख सकते हो। पूरी जो ऊपर की कहानी थी उसको कुछ इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हो कि डैमेज टू ब्लड वेसल, ये स्टिमुलेट करेगा कोगुलेशन ऑफ प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स आकर कोगुलेट आकर के झुंड बना लेती हैं, कोगुलेट सिक्रीट करती हैं थ्रोम्बोकाइनेज नाम का एक एंजाइम। थ्रोम्बोकाइनेज क्या करता है, प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट कर देगा। अब जो थ्रोम्बिन है, फॉर्मेशन ऑफ थ्रोम्बिन, थ्रोम्बिन जो है फाइब्रिनोजेन को फाइब्रिन में कन्वर्ट कर देता है। और जो फॉर्मेशन ऑफ फाइब्रिन है, यही अल्टीमेटली क्या है, यही तो फाइब्रिन था, फाइबर्स जो चिपक रहे थे ऊपर, है ना, यही आकर के इसको क्या कर लेते हैं, ब्लड को क्लॉट कर देंगे। तो मान लो एक नंबर का क्वेश्चन आ गया या दो नंबर में आ गया, तो एक दो मार्क्स के लिए इसको भी बना सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। बट कोशिश ये करना, अगर तीन नंबर या पांच नंबर में क्वेश्चन आ गया है ब्लड क्लॉटिंग, फिर तुमको क्या करना है, ऊपर वाला पार्ट तो लिख सकते हो, लिखने के बाद जो ये तीसरा पार्ट है, ठीक है ना, ये जो तीसरा पार्ट है blood coagulation form clotting cascade, इस कास्केड को तुमको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। ये है ना पांच नंबर के लिए पर्याप्त नहीं रहेगा। या मैं कह रहा हूं कि अगर मान लो दो नंबर तीन नंबर में कोई भी क्वेश्चन आ जाए, ऊपर वाला कुछ नहीं लिखना चाहते हो मत लिखो, सीधा यहां आ जाओ। This is the main main steps जो तुमको यहां पर समझने हैं। क्लियर है, ये मेन स्टेप है। अब देखो क्या हो रहा है, बहुत कायदे से समझना। इसको मैं समझने के लिए थोड़ा सा आसान कर लेता हूं और यहां पर ले चलते हैं। ये, ये ट्वेल्व है ना, इसको ऐसे याद रखना ट्वेल्व, लेकिन जब एग्जाम में लिखोगे तो रोमन नंबर में लिखना, ट्वेल्व थर्टीन ऐसे लिख लो, याद करना आसान हो जाता है। ट्वेल्व ट्वेल्व ए, फिर इलेवन से इलेवन ए, है ना, ये आ गया ट्वेल्व ए, ये आ गया इलेवन ए, फिर ये क्या आ गया, या, ये क्या आ गया नाइन। अच्छा इलेवन के बाद क्या आता है, टेन आता है, बट उससे पहले यहां पर क्या है नाइन, नाइन ए, और फिर क्या आ गया ये टेन, और ये क्या है टेन ए। अब ध्यान रखो जो टेन है और यहां पे भी क्या है ये टेन है, ये जो टेन वाला पार्ट है ये कॉमन है। कॉमन से क्या मतलब है मैं भी बताऊंगा। टेन वाला पार्ट तो कॉमन है, इस तरफ इंट्रिंसिक पाथवे और एक्सट्रिंसिक पाथवे। क्या है ये इंट्रिंसिक एक्सट्रिंसिक मैं डिटेल में बताऊंगा, फिलहाल ये समझो यहां पर ये क्या है seven A, this is what seven A. तो बात समझेंगे अभी हम लोग और ढेर सारी बातें जो हमें करनी है। और मैं इसको थोड़ा सा अब एक काम करता हूं, ये क्या हुआ, हम्म, इसको मैं हटाता हूं थोड़ा सा। अच्छा पूरा कुछ गड़बड़ हो गया है, चलो इसको मैं पूरा फिर से करता हूं क्योंकि यहां कुछ गड़बड़ हो गई है, तो कुछ बड़ा हो गया ये हमें लग रहा है। हाँ ठीक है, इतना ही है तो इतना सामने आ गया, ठीक है। अब फिर से चलते हैं, इसको समझते हैं, समझते हैं यहां से, ठीक है। पहले फिर से आ जाते हैं समझने के लिए। एक है एक्सट्रिंसिक पाथवे और एक है इंट्रिंसिक पाथवे। दोनों तरफ से हमारा क्लॉटिंग फैक्टर स्टार्ट होता है। यही है मेरा कास्केड, एक स्टेप के बाद अगली स्टेप स्टार्ट हो जाती है। This is the cascade, this is the cascade. Cascade मतलब यही है, एक तरफ स्टार्ट होगा तो चलता चला जाएगी चेन आखिरी तक। अब दो तरफ से क्लॉटिंग फैक्टर जो है ये काम करना स्टार्ट करते हैं। एक है इंट्रिंसिक सरफेस कॉन्टैक्ट। होता क्या है इंट्रिंसिक पे, मैंने अभी पहले भी बताया था, ये मेरी ब्लड वेसल है, ब्लड वेसल में जो अंदर की तरफ क्या होती है, कोलेगन फाइबर होते हैं। क्या होते हैं? Collagen fibre. अब ये कोलेगन फाइबर जैसे ही टूटते हैं, अभी तक ठीक है, जैसे टूटे, टूटने की वजह से क्या होता है, केमिकल्स, जैसे टूटते हैं तो केमिकल्स रिलीज होते हैं, उसकी वजह से अंदर आ, समझ में आ जाता है कि कोलेगन फाइबर क्या हुए हैं, रप्चर हो गए हैं, टूट गए हैं। तो सरफेस का कांटेक्ट होता है और जैसे ही ये टूटते हैं अंदर से, बॉडी के अंदर से तुरंत फैक्टर ट्वेल्व, फैक्टर ट्वेल्व ये बदल जाता है ट्वेल्व ए। ए का मतलब है एक्टिवेट हो गया, एक्टिवेटेड फॉर्म में। अब ट्वेल्व हमारे पास क्या है, हैगमैन फैक्टर, एक एंजाइम है सेरिन प्रोटीएज। ये पहले इनएक्टिवेट होती है, अब ये क्या हो गई, एक्टिवेट हो गई, ठीक है। अब ये ट्वेल्व ए जो है ये इलेवन को एक्टिवेट कर देगा। इलेवन क्या है मेरे पास, प्लाज्मा थ्रोम्बोप्लास्टिन। ये इलेवन, इलेवन ए में एक्टिवेट हो गया, इलेवन ए नाइन को एक्टिवेट कर देता है, ठीक है। नाइन यहां पर क्या है हमारे पास, <coughs> क्रिसमस फैक्टर है, ये भी सेराइन प्रोटीएज है। नाइन से नाइन ए आ गया। अब नाइन ए जो है वो टेन को टेन ए में कन्वर्ट कर देता है। ये अंदर से, बॉडी के अंदर से कहानी चल रही है। अच्छा, इलेवन ए जो है उसमें साथ साथ पीएल एट, फैक्टर एट और कैल्शियम, ठीक है ना। पीएल क्या है, प्लेटलेट मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड, यानी कि प्लेटलेट की जो मेम्ब्रेन की फॉस्फोलिपिड होती है वो फैक्टर एट, जिसको कि हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, ये फैक्टर एट आ गया और ये आ गया क्या, कैल्शियम आयन। ये तीनों मिलकर के एक दो तीन और ये, ये तीनों मिलकर के, चारों मिलकर के बल्कि कहा जाए टेन को टेन ए में बदल देते हैं। ये कहानी आ गई अंदर से, ठीक है ना। ट्वेल्व इलेवन ट्वेल्व ट्वेल्व है, इलेवन इलेवन है, इलेवन एक्टिवेट करके ध्यान रखना थोड़ा सा बनाते वक्त। फिर आया था नाइन, नाइन से नाइन ए और नाइन ए और ये तीनों मिलकर के टेन को टेन ए में बदल देते हैं। एक कहानी ये खत्म। अब एक्सट्रिंसिक, भाई ब्लड वेसल के ऊपर यहां पर क्या है, ऊपर क्या है, यहां पर, यहां पर क्या है, मतलब टिश्यूज है, मसल्स हैं, है ना, मसल्स के अंदर क्या होंगे, टिश्यूज होंगे, और जब रप-, जब ब्लड वेसल रप्चर हुई है तो ये भी रप्चर हुए होंगे, टिश्यू भी रप्चर हुए होंगे, तो टिश्यू डैमेज हुए। टिश्यू डैमेज होने से जो टिश्यू फैक्टर्स होते हैं, ठीक है, टिश्यू फैक्टर होते हैं, ठीक, और साथ साथ में जो फैक्टर सेवन होता है वो सेवन ए में बदल जाता है। फैक्टर जो सेवन है वो किसमें बदल जाता है, सेवन ए में। अब टिश्यू फैक्टर और सेवन ए वाले फैक्टर सेवन ए, ध्यान रखना एक्सट्रिंसिक पाथवे में केवल एक फैक्टर है सेवन ए, ये दोनों मिल करके, सेवन वाला कौन सा स्टेबल फैक्टर है, सेराइन प्रोटीएज, ये दोनों मिल करके टेन को टेन ए, मतलब एक तरह से टेन इधर से भी और इधर से भी, फैक्टर टेन यानी कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कॉमन है, ये दोनों मिलकर के टेन को टेन ए में कन्वर्ट कर रहे हैं, टेन को टेन ए में कन्वर्ट कर रहे हैं। क्लियर है, ये कॉमन पाथवे आ गया। टेन किसमें कन्वर्ट हो रहा है, टेन ए में कन्वर्ट हो रहा है। क्लियर है बातें, ध्यान रखेंगे, टेन किसमें कन्वर्ट हो रहा है, टेन ए में कन्वर्ट हो रहा है। अब जो टेन ए है और साथ साथ में फैक्टर नंबर फाइव पीएल और कैल्शियम है ना, फैक्टर नंबर फाइव पीएल और कैल्शियम, ये मिलकर के प्रोथ्रोम्बिन, ठीक है, ये मिलकर के प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में बदल दे रहे हैं, यानी कि प्रोथ्रोम्बिन फैक्टर टू है और थ्रोम्बिन टू ए इसका एक्टिवेटेड फॉर्म है ना, ए आ गया। बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब जब प्रोथ्रोम्बिन है वो क्या करता है, ट्वेल्व को थर्टीन ए में बदल देता है। ट्वेल्व ट्वेल्व ए में बदलता है सरफेस कॉन्टैक्ट से, वो ट्वेल्व, ये सरफेस कॉन्टैक्ट होने की वजह से ट्वेल्व थर्टीन में नहीं बदलता है, लेकिन ट्वेल्व जो है वो थर्टीन ए में बदल जाता है, किसकी वजह से, थ्रोम्बिन की वजह से। थ्रोम्बिन एक और काम भी कर रहा है, फाइब्रिनोजेन को फाइब्रिन में भी बदल रहा है और ट्वेल्व को थर्टीन ए में भी बदल रहा है, दो काम कर रहा है। अब जो फाइब्रिन है वो थर्टीन ए की हेल्प से स्टेबल फाइब्रिन में बदल जाता है, एक्टिवेटेड फॉर्म कह सकते हैं। फाइब्रिन जो है वो स्टेबल हो जाता है, स्टेबल फाइब्रिन में बदल जाता है। और यहां पर क्या है, इनके नाम दे दिए हैं, थर्टीन को क्या बोलेंगे, ट्वेल्व को क्या बोलेंगे, हैगमैन फैक्टर वगैरह है, ठीक है ना। तो ये अगर तुम ये भी लिख के आते हो ब्लड क्लॉटिंग में, तो ये तुम्हारा पांच नंबर का हो, दो नंबर का हो, तीन नंबर का, ये लिख दोगे हो गया काम। क्लियर है, ये लिख दोगे हो गया काम, ठीक है। अब इसमें दो चीजें और थोड़ी ध्यान रखनी है, कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डिजीज हैं, जैसे थ्रोम्बोसाइटोपेनिया। थ्रोम्बोसाइटोपेनिया यानी कि पेनिया का मतलब होता है कमी। जब थ्रोम्बोसाइट यानी कि प्लेटलेट्स की कमी हो जाएगी तो ऑब्वियसली बात है क्या डिक्रीज कर जाएगा, ये ध्यान रखना, ब्लीडिंग टाइम पर अफेक्ट पड़ेगा, ब्लीडिंग टाइम डिक्रीज कर जाता है। और जब हीमोफीलिया होगा, हीमोफीलिया कब होता है, फैक्टर एट, ये देख रहे हो यहां पर फैक्टर एट, इसकी जब कमी होती है फैक्टर एट की, है ना, deficiency of factor eight, that is called haemophilia, बहुत कॉमन है, आम है, और भी हो सकते हैं, ये बड़ा कॉमन है। This increase the clotting time, क्यों, फैक्टर एट होने की वजह से ये वाला काम नहीं हो पाएगा, फाइब्रिन नहीं बन पाएगा, क्या नहीं बन पाएगा? फाइब्रिन। अच्छा, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया में क्या है, प्लेटलेट्स की कमी होगी तो प्लग नहीं बन पाएगा, तो ब्लीडिंग टाइम पर असर पड़ा, ब्लीडिंग टाइम बढ़ जाएगा। यहां पर क्या होगा, क्लॉटिंग टाइम बढ़ जाएगा। तो ध्यान रखना ब्लीडिंग टाइम कब बढ़ेगा और क्लॉटिंग टाइम कब बढ़ेगा, ये दो कॉमन डिजीज है, वन मार्क्स वाले क्वेश्चन में आ सकता है। क्लियर है, बात समझ में आ गई? तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है, बड़ा दिमाग से मतलब अपना याद करने के लिए ऐसे याद कर सकते हो। कैसे? अच्छा, जरूरी नहीं है, जैसे मैंने इसको ऐसे ऐसे लिखा हुआ है, ऐसे याद कर सकते हो। ट्वेल्व, ट्वेल्व ए, ठीक है। अब ट्वेल्व ए कहीं काम काम करेगा, इलेवन को इलेवन ए में बदल देगा, ठीक है। इलेवन ए को किसमें बदल जाएगा, नाइन को नाइन ए में बदल देगा। लेकिन तुम लोग याद करने के लिए तो ऐसा कर लो, बट एग्जाम में ट्वेल्व को ट्वेल्व ही लिखना। ए का मतलब क्या होता है, एक्टिवेटेड फॉर्म, कि वो एक्टिवेट हो गई। क्लियर है, ये बात समझ में आ गई? क्लियर है किस तरीके से हमारा क्लॉटिंग हो रहा है? तो ये एक कास्केड है, देखो ये इसको एक्टिवेट करता है, ठीक है, ये इसको एक्टिवेट कर रहा है, ये इसको एक्टिवेट कर रहा है, ये इसको एक्टिवेट कर रहा है, ये इसको एक्टिवेट, ये इसको, ये इसको, ये इसको, ये इसको, एक चेन है। ये एक्टिवेट होगा तो आखिरी में ये एक्टिवेट हो पाएगा जाकर के, अगर बीच में कोई चीज गड़बड़ नहीं होती है तो। तो पूरी चेन है, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, कास्केड इफेक्ट भी कहा जाता है। क्लियर है मेरे ख्याल से ये बात क्लियर होगी होगी अब तुम लोगों को। दो कॉमन डिजीज बता दी मैंने, और ये अपना आ गया mind nurture ऐप। तो ठीक है, तो मेरे ख्याल से ब्लड क्लॉटिंग का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। क्लियर नहीं हुआ तो एक बार वीडियो को वापस से रिवाइज करें, वीडियो को वापस से देखें, और कुछ ना इसमें कुछ पढ़ने का इच्छा ना हो तो केवल जो लास्ट में मैंने ये समझाया है केवल इसको ही पढ़ लोगे तो दो नंबर, तीन नंबर, पांच नंबर किसी में भी आए, ये चार्ट बना करके फैक्टर्स के नाम लिख दोगे, पर्याप्त हो जाएगा। क्लियर है बातें, है ना? और बाद बाकी अपना ऐप और मेरा नंबर है ही, और तुम लोग रिवीजन करोगे ही, कोई प्रॉब्लम आती है तो फोन करो और रिवीजन करते रहो, पढ़ते रहो और d pharma को फोड़ दो। फोड़ोगे ना पक्का? ओके, तो पढ़ना है और रिवाइज करना है। ओके, ऑल द बेस्ट।